हेलो चैरी किड्स कैसे हैं आप मेरी स्टोरी को इंजॉय कर रहे हो ना मैं भी बहुत इंजॉय करे हूँ मुझे भी स्टोरी सुनान में बहुत मज़ा आता है ठीके तो फिर आज हम अपनी स्टोरी स्टार्ट करते हैं तो आज की स्टोरी का नाम है दा मॉंक एंड थीफ येस तो मॉंक क्या होते हैं मॉंक कौन है मॉंक होते हैं जो मुनी नहीं होते हैं रिशी मुनी उनको ही हम मॉंक कहते हैं लेकिन ये बुद्धिस्ट मुनी होते हैं बुद्धिस्ट जो होते हैं वो मॉंक्स जो होते हैं जो थोड़े से, नहीं, जादा से गंजे होते हैं, जिनके बालने होते हैं, वो मॉंक्स होते हैं ठीके, उस मॉंकी कहानी है और उसके साथ एक थीफ था वो क्या था? रोल उसका, मैं अब स्टोरी में बताऊँगी तो हमस्टार्ट कर रहे हैं अपनी स्टोरी कि मैं अच्छा होंगा तो साने वाला भी अच्छा होगा तो उसके बहुत सारे डिसाइपल्स थी डिसाइपल्स कौन होते हैं उनके शिष्ये होते हैं जब बहुत बड़ कोई रिशी बन जाता है तो उसके बहुत सारे शिष्ये बन जाते हैं गुरू वो वो बन जाते हैं कि भेठ को बहुत जादा नौलेज आजाती है फिर वो अपने नौलेज को अपने डिसाइप्ल्स के साथ अपनी शिष्षे के साथ शेयर करता है और उनसे कहता है कि तुम अलग जाओ और तुम लोग भी मेरी जो शिक्षा है उसको सब जगाच बातो तो यह डिसाइप्ल्स भी ह आपकी लाइफ कैसी होनी चाहिए उसके बारे में बताता था तो एक बार एक आदमी उसके पास अपता है और उसे कहता है गुरुजी गुरुजी प्लीज मुझे अपना शिश्य बना लेजे मुझे अपना डिसाइपल रख लीजे प्लीज आए बैग तो उन्होंने कहा कि क्य आपके बारे में इतना कुछ सुना है आप इतने अच्छे से सब लोगों को रखते हो आप इतनी अच्छी बाते बताते हो मैं आपका शिश्य बनना चाहता हूँ तो जब उन्होंने देखा उसकी आँखों में तो उन्होंने लगा कि नहीं यह तो सच लग रहा है तो क्यू अपना शिश्य बना लेता हूँ तो उस बंदे उसका नाम था कामत तो कामत ने अपना जी जान लगा के अपने गुरु जी की मतलब जो गुरु जी थी ना बोधी वो उनकी बहुत सेवा करता है सुपा सुपा उनकी उठने से पहले उठ जाता था उनके नहाने धोने का सार दीरे दीरे समय गुजरता रहा तो वो बड़े ही फेवरेट हो गया उनका शिष्ये अब तो बूधी गुरू जो थे वो बड़ा ही प्यार कर देते अपने शिष्ये को उसके बिना वो कोई काम नहीं कर देते कामत के बिना थी के अब कामत भी बड़ा ही दिल लगा कि अपनी पूरी सेवादारी करता था बहुत खुश रखता था अपने गुरू को एक बार गाउं में थोड़ा दूर एक और जो आगे गाउं था ना उसमें लोगों ने उन्हें बुलाया कि गुरू जी आप हमारे काउं आईए और हमें भी सिक्षा दीजिए हमें भी अपने बाते आप कितनी अच्छी बाते करते हैं हमें भी और ग्यान दीजिए तो उनों ने का ठीक है मैं आ जाता हूं क्योंकि उनका तो काम ही था क्योंकि वह अपना इसी से ना सोर्स ओफ इंकम थी इसी से जो लोग उन्हें कुछ लोग गिफ्ट देते थे ऐसा गिफ्ट कोई खाना द तो उन्होंने क्या किया उन्होंने का चीक है मैं आता हूं और हम लोग अपना ग्यान देंगे उन्होंने गए वहां पर दो तिन दिन रहे उनकी भी वहां पर काफी सेवा हुई कामत भी उनके साथ गया हुआ था वहां पर उन्होंने खुश होके अपने गुरू जी जो थे बोधी गुरू उनको बहुत सारा समान दिया, बहुत सारा खाने का समान, बहुत सारा रहने का समान, बहुत सारी ज्विल्री भी दी थी, जिससे कि पैसे थोड़ा बदलब वो पैसा उनके पास रहे, बहुत सारे पैसे भी दिये, अब तो गुरू जी ने मना किया कि ने नी नहीं है, मुझे तो बस थोड़ा ही खाना पीने का समान चाहिए, बस जिसे मैं और मेरे शेशे कुछ रह सके, नहीं का नहीं गुरुजी, आपने हमें इतना अच्छा ग्यान दिया है, अब प्लीज हमारी खुशी के लिए ये समान पी लिजे, नहीं का चलो ठीक है, रगदो म उन्होंने देखा उनका सारा समान गायब, बाप रे कैसे गायब हो गया, इस सारा समान लेकि कौन चला गया, उन्होंने अपने उसी शिशे को बुलाया, कामत शिशे को, देखा तो कामत शिशे भी नहीं मिला, फिर लोगों को समझ ही नहीं आया, कि ही कहा है, फिर एक उनका शिश्य था वो भागा भागा आया गुरुजी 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 तुन्हे का क्या हुआ भाई क्या बात है तुम इतना भाग क्यों आ रहे हो गुरुजी मैंने सुबह देखा था अंधेरा था और जो कामत था इतनी बड़ी पोटली में बहुत सौरा समान लेकि न वो समझ आया गया कि भाई जो कामत था उनके पैसे पे नजर रखे हुए था और जैसे ही उसे मौका मिला, जैसे ही उसे इतना पैसा तिखा वो पैसा लेके भाग गया, कितनी कंदी बात थी न अपने गुरू का पैसा फिर वो भाई उनको बहुत ही बुरा लगा कि मैं तो उस पे इतना विश्वास करता था इतना हार्ट वक करता था मेरे लिए तो तब लोगों ने उन्हें समझाया कि गुरुजी बात महनत की नहीं थी वो आपको दिखाने के लिए वो आपको इंप्रेस करने के लिए करता था पर नजर तो उसकी आपके पैसे पढ़ थी आपके समान पढ़ थी और जिस दिन मौका मिला उले के चला गया तो आप कभी भी शकल पे मत चाहिए उसकी नेचर को समझने की कोशिश करिए तो गुरु जी को थोड़ा सा समझ में आया कि मैं इतनी सारी चीज़े लोगों को समझाता हूँ लेकिन आज इस वाक्ये ने भी मुझे बहुत ही ग्यान की बात बताई तो यहां हमारी प्यारी सी स्टोरी ख़दम होती है तो आज की हमारी स्टोरी का मौरल क्या है? मेरी इसाब से जो मेरे इसाब से मौरल निकल कर आता है वो यह है कि हमें एपिरियेंस पे नहीं जाना चाहिए एपिरियेंसे आ डिसेप्टिव, डिसेप्टिव मतलब छलावा होती है, जूट हो सकती है और हमेशा जैसे कोई फ्रेंट बहुत ऐसा हो, एकदम लेजी सा दिखता हो, कोई ज़रूरी नहीं हो सकता है वो बहुत इंटेलिजेंट हो, वो कुछ सोच रहा हो तो हमेशा हमें एपिरियेंसे देख कर लोकों को नहीं समझना चाहिए उनको नहीं नापना चाहिए, कि भई यह ऐसा है, यह ऐसा है, यह ऐसा दिख रहा है, तो यह ऐसा है नहीं ना, तो यह हमारा मॉरल है, हमेशा अपने इंटेलिजेंस से काम लेना चाहिए हमेशा अपने दिमाग से सोच कर समझ के तब कोई डिसीशन लेना चाहिए ठीक है तो फिर हमें अब चलती हूँ मैं कल फिर नई सोरी के साथ आना है ना मुझको इसलिए मुझे जाना ही होगा फिर डोंट फोगे ते सब्सक्राइब माय चैनल नास का फ्रेंज अलसो तो सब्सक्राइब है एंड डोंट फोगेड़ अलसो आम रिमांदिंग यू अगैन ठीक है और फिर डोंट और मेरी वीडियो को लाइक भी तो है लाइक भी करना है ना आपको बसंद आती है ना लाइक भी करो ना फिर मिलते हैं कल तब तक के लिए बाबाई चारिकर्स लाव यू